लास्ट जो सरकार थी वो पीडीपी और भाजपा की थी, 25 एमएलए भाजपा के थे और पीडीपी ने कहीं ना कहीं बहुमत का आंकड़ा छुआ था और हावी भी हुई थी, तब जाकर नॉर्थ पोल साउथ पोल जो थे एक साथ आए थे। लेकिन लोग ये भी सोच सकते हैं कि पीडीपी में जो नेता रहे वो Apni Party में भी रहे, तो क्या अलग रहा? सोच तो वही है, तो विचारधारा वही है, तो चुनाव में कैसे बदलेंगे, कैसे जम्मू कश्मीर का भविष्य बदलेंगे ये नेता?
देखिए, हम उस वक्त भी बहुत अच्छे से काम कर रहे थे और गवर्नमेंट चल रही थी, बट अनफॉर्चुनेटली भाजपा को वो रास नहीं आई और वो सरकार गिर गई। अदरवाइज़ उस वक्त भी बहुत हिस्टोरिकल काम हुए हैं हमारे भाजपा और हमारी सरकार के बीच में, चाहे वो जम्मू में एम्स हो, आईआईएम हो, आईआईटी हो, और कॉलेजेस का खोलना हो, स्कूल्स की अपग्रेडेशन करने का हो, सड़कों की मैकडमाइजेशन का हो, राशन का सिस्टम को स्ट्रीमलाइन करना हो, कश्मीर में एम्स खोलने की बात हो, मतलब हमारे दौर में एक वो एक बेस्ट डेवलपमेंटल एरा था।
लेकिन भाजपा कहती है कि पीडीपी काम नहीं करने दे रही थी, वो कमांड में थे तो हम उस तरह का काम नहीं कर पाए। आप उस सरकार में एक मंत्री के तौर पर भी थे, विभाग भी थे आपके पास, क्या सच में पीडीपी काम नहीं करने दे रही थी?
मुझे नहीं लगता कि वो ये बात कह के अपने साथ अपनी नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। उनको ये नहीं कहना चाहिए क्योंकि उस दौर में वो भी मंत्री थे। सरकार में जब भी निर्णय होते हैं that is a collective decision जाना है।
तो कश Apni Party के लिए ये भी कहा जाता है कि मतभेद बहुत करते हैं बाहरी और शहरी के लिए। हाल ही में बुखारी साहब ने कहा था कि अगर कोई बाहर से आया तो हम बसने नहीं देंगे। क्या सच में मतलब स्थानीय जम्मू कश्मीर के नागरिक और यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, दिल्ली के नागरिक में आप भेद करते हैं, अंतर करते हैं कि ये अलग है, भारतीय नहीं है?
नहीं, देखिए, हर स्टेट अपने आइडेंटिटी, अपने कल्चर की प्रोटेक्शन चाहती है। डोगरा भी अपनी आइडेंटिटी और कल्चर की प्रोटेक्शन चाहता है, कश्मीरी भी अपने कल्चर की प्रोटेक्शन चाहता है, हिमाचली भी चाहता है, नागालैंड वाला भी चाहता है, नॉर्थ ईस्ट।
प्रॉपर्टी टैक्स पर बुखारी साहब सवाल उठाते हैं तो एलजी साहब जवाब देते हैं कि जो सक्षम लोग हैं, जो कैपेबल लोग हैं, वो आईफोन इस्तेमाल कर सकते हैं, डाटा इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन पैसे नहीं दे सकते हैं। अब कल ही उन्होंने कहा है कि 40% जो आबादी है जम्मू कश्मीर की, उनको नहीं देना होगा टैक्स। तो क्या लगता है इस बार बोझ पड़ेगा लोगों पे? आर्थिक मंदी के तो वैसे ही शिकार हैं।
नेचुरली इस वक्त देखिए, ये टैक्स जो है ये एक सिविक टैक्स है और सिविक जो लोग म्यूनसिपल एरियाज़ में रहते हैं उनको इसका वो फैसिलिटीज़ अवेल करते हैं और उसके लिए टैक्स जो है वो हर सारी कंट्री में दिया जाता है। एक्ट को जम्मू कश्मीर में लागू करना, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट एक नेशनल फ्लैगशिप प्रोग्राम था और वही एक मेन सोर्स था जिसके ज़रिए रियासत जम्मू कश्मीर में फूड प्रोवाइड करना था। बट अनफॉर्चुनेटली हम यहाँ पे सरकारें जो थी वो कर नहीं पा रही थी, लेकिन हमने एक निर्णय लिया उस वक़्त, क्योंकि लोगों की अप्रीहेंशंस थी कि एन एफ एस ए लागू होने से यहाँ पे लोगों को राशन जो है वो कम हो जाएगा। लेकिन हमने उस वक़्त एक और स्टेट लेवल की स्कीम भी स्टार्ट की कि हम सप्लीमेंट्री राशन देंगे लोगों को। हम अपने स्टेट रिसोर्सेज से राशन परचेज़ करते थे और उसके बाद नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट का जो राशन था वो भी मिलता था और लोगों को सफिशिएंट क्वांटिटी में राशन मिलता था।
कांग्रेस होगी, कश्मीर की पार्टी है। बुखारी साहब के साथ ऐसा जोड़ा जाता है कि ये कश्मीर के लोगों की सुनते हैं, ये जम्मू के नहीं सुनते हैं। हाल ही में कुछ ऐसे नेता जो आपकी पार्टी भी छोड़कर गए, उन्होंने कहा कि ये महाराजा हरि सिंह जी का सम्मान नहीं करते, जम्मू के डोगरों की नहीं सुनते, तो ये कुछ लगता है खटास रहेगी।
देखिए, हमारा जहाँ तक तल्लुक है, हम तो महाराजा के हमेशा ही ऑनर में बात करते हैं। हम तो कहते हैं कि महाराजा ने स्टेट सब्जेक्ट राइट्स दिए थे जम्मू कश्मीर के लोगों को।
जी। बुखारी साहब यहाँ पर मंत्रिमंडल के दावेदारी करेंगे, आप मंत्री होंगे और वो सीएम होंगे, ऐसा माने?
देखिए, इसमें जमहूरियत में जो ताकत का सरचश्मा है वो लोग होते हैं। Will go with our agenda, will go with our manifesto to the people. If the people gives us the chance, definitely will. हम भी इलेक्शन में तो हुकूमत बनाने के लिए जाएंगे और अगर लोगों ने आशीर्वाद दिए तो डेफिनेटली बनेंगे।
बिल्कुल। चाहे आम नागरिक हो या फिर राजनीतिक चेहरा, हर एक व्यक्ति इस समय एक ही सवाल कर रहा है कि आखिरकार जम्मू कश्मीर में वोट का अधिकार कब मिलेगा, कब आम जनमानस जो है वोट के अधिकार से अपने नेता को चुनेंगे और कब राजनीतिक चेहरों का असल अस्तित्व राजनीतिक मैदान में जो है वो मापा जाएगा। क्योंकि स्थायी व स्थिर सरकार नहीं है, लेकिन सियासी सरगर्मियाँ साल 2024 के लिए काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो चुकी हैं। जहाँ प्रधानमंत्री ने 400 प्लस आंकड़े की बात की है, तो वही तमाम राजनीतिक चेहरे जो विपक्ष में बैठे हुए हैं वो भी अपनी सरकार बनाने की हामी भरते हैं। बड़ा सवाल ये है कि अगर जम्मू कश्मीर में चुनाव होते हैं तो जम्मू कश्मीर Apni Party के तमाम जो बड़े नेता हैं, जो पहले पीडीपी में भी शामिल रहे, किसी अन्य दल में शामिल रहे, वो जनता के दरवाजे तक कैसे जाएंगे और किन मुद्दों को लेकर जो है दस्तक देंगे। मेरे साथ Choudhary Zulfikar Ali साहब हैं। पूर्व में अगर हम कहें तो एक मंत्री के तौर पर एक लंबा कार्यकाल नहीं रहा, लेकिन एक मंत्री के तौर पर काफ़ी ज़्यादा काम जो है आम जनमानस के लिए किया। लेकिन अगर अभी चुनाव होते हैं तो सबसे बड़ा मुद्दा जो है Apni Party का क्या रहेगा? ज़ुल्फ़िकार साहब, आपसे सबसे पहले जानना चाहेंगे कि अगर जिस तरह से सियासी सरगर्मियाँ तेज़ हैं, तो अगर अभी चुनाव होते हैं तो जनता के दरवाजे पर किन बातों को लेकर आप दस्तक देने वाले हैं?
पहली बात तो ये है कि अभी इलेक्शन कहीं विजिबल दिखाई नहीं दे रहा। जो भी एक निर्णय सरकार ले रही है, टाइम एंड अगेन जो भी फैसले आ रहे हैं, ये क्लियर कट इंडिकेट करता है कि इलेक्शन जो है वो राउंड the corner नहीं है। लेकिन अगर इलेक्शन होंगे, होने भी चाहिए, और क्योंकि एक बहुत बड़ा डिस्कनेक्ट हो गया है सरकार के और लोगों के बीच में, और इस डिस्कनेक्ट को दूर करने के लिए अगर इलेक्शन होते हैं तो सबसे बड़ा जो है गवर्नेंस का इशू है यहाँ पे।
जी।
पिछले पाँच साल से तकरीबन यहाँ पे चुनी हुई सरकार नहीं है, लोगों के बेसिक इश्यूज़ हैं, डेवलपमेंटल इश्यूज़ हैं, अनएम्प्लॉयमेंट का इशू है, महंगाई का इशू है, बहुत सारे इश्यूज़ हैं लोगों के जिनकी सुनवाई नहीं होती। मैं सरकार की नीयत पे कोई डाउट खड़ा नहीं कर सकता, लेकिन जो भी फैसले, जो निर्णय सरकार ले रही है, वो कहीं ना कहीं लोगों को ऐसा नहीं उनसे एहसास होता कि ये निर्णय हमारे, हमारी सरकार ले रही है, हमारे चुने हुए निर्वा निर्वाचित जो नुमाइंदे हैं वो नहीं ले रहे हैं, ये सरकार ऑफिसर्स ले रहे हैं, ब्यूरोक्रेसी ले रही है।
नुमाइंदे नुमाइंदे हैं।
तो उससे एक रोष है लोगों के बीच में और मुझे लगता है कि ये सारे इश्यूज जो हैं ये रेकअप होंगे ड्यूरिंग इलेक्शंस।
लेकिन पिछला कार्यकाल काफ़ी लंबा नहीं रहा, लेकिन अगर फूड प्रोसेसिंग की बात करें, कुछ ऐसी योजनाएं जो थी जुल्फ़िकार साहब ने लाई थी, वो कौन-कौन सी योजनाएं थी जिससे गरीबों तक जो है वो अन्न पहुंचा? क्योंकि केंद्र की जो सरकार है वो 80 करोड़ का दावा करती है कि अन्न योजना पहुंचाई है।
देखिए, जहाँ तक फूड डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम है, मेरे पास एक कार्यकाल रहा है, एक डिपार्टमेंट रहा है ये ए, कोई दो ढाई साल के लिए अरसे के लिए, और मेरे लिए बहुत बड़ा चैलेंज था उस वक्त कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट को जम्मू कश्मीर में लागू करना। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट एक नेशनल फ्लैगशिप प्रोग्राम था और वही एक मेन सोर्स था जिसके ज़रिए रियासत जम्मू कश्मीर में फूड प्रोवाइड करना था। बट अनफॉर्चुनेटली हम यहाँ पे सरकारें जो थी वो कर नहीं पा रही थी, लेकिन हमने एक निर्णय लिया उस वक्त, क्योंकि लोगों की अप्रीहेंशंस थी कि एन एफ एस से लागू होने से यहाँ पे लोगों को राशन जो है वो कम हो जाएगा। लेकिन हमने उस वक्त एक और स्टेट लेवल की स्कीम भी स्टार्ट की कि हम सप्लीमेंट्री राशन देंगे लोगों को। हम अपने स्टेट रिसोर्सेज से राशन परचेज़ करते थे और उसके बाद नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट का जो राशन था वो भी मिलता था और लोगों को सफिशेंट क्वांटिटी में राशन मिलता था। सरकार जाने के बाद एक कोविड काल आ गया। कोविड काल में गवर्नमेंट ने एक फ्री पॉलिसी स्टार्ट की कि हम फ्री राशन जो है लाभार्थी स्कीम के तहत जो है गरीब कल्याण योजना के तहत लोगों को राशन देंगे, और वो भी चलता रहा और वो सप्लीमेंट होके काफ़ी राशन लोगों को मिलता था। अब सरकार ने अब्रप्टली जो है सिर्फ गरीब कल्याण योजना वाला राशन रखा और नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट वाला जो राशन था वो बंद कर दिया। उससे कहीं ना कहीं अब जो राशन का जो है वो कमी विजिबल सामने दिखाई देने लगी है। दूसरी ये बात है कि हमने जब नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट को लागू किया, हमने पूरे सिस्टम को स्ट्रीमलाइन किया, आ, लिस्टें बनाई, कम डिजिटलाइज किया, जीपीएस सिस्टम इंट्रोड्यूस किया, डाटा कलेक्ट किया, हर शॉप को हमने जीपीएस किया कि जो लोगों का हक है वो वहाँ मिले।
डाटा कलेक्ट
पंद्रह साल से लोगों को राशन कार्ड नहीं मिले थे, लोगों को राशन कार्ड्स दिए। सो हमने कोशिश की कि जो marginalise section of the society या middle class section of society है, उस तक जो है वो राशन पहुँचे, और हमने इंश्योर भी किया कि वो पहुँचा भी। और उसके बाद जो एक लोगों का एक और था कंज्यूमर प्रोटेक्शंस को लेके कि उनके अधिकारों की सुरक्षा किस तरीके से की जाए, उसमें भी हमने अपने विभाग को काफ़ी एक्टिव रखा कि लोगों के कंज्यूमर्स के जो राइट्स हैं उनको प्रोटेक्ट किया जाए और वो प्रोटेक्टेड रहे।
लेकिन इस समय जिस तरह से डिलिमिटेशन कमीशन की बात चल रही है, कहा जा रहा है कि कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसीज को अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज के साथ जोड़ा जाएगा, और अगर अभी चुनाव होते हैं और आपके साथ भी अगर ऐसा ही होता है, आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिहाज से काट छाट हो जाती है, तो कितनी उम्मीद है इस बार कि जनता आपकी तरफ विश्वास जो है वो करेगी?
नहीं, देखिए, जनता के बीच में जाने के लिए कॉन्स्टिट्यूएंसीज का चाहे जो भी जैसे भी डाइसेक्शन किया गया वो अलग एक पहलू है, वो अलग विषय है, हम उसको माने ना माने, लेकिन अब उसके सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है कि जो हो गया सो हो गया, ठीक है, जो भी हुआ है, लेकिन अल्टीमेटली लोगों के इश्यू स्टेट एक है, यूनिट, हमें स्टेट को यूनिट एक लेके चलना चाहिए कि जम्मू के लोगों के भी इश्यूज़ हैं, कश्मीर के लोगों के भी इश्यूज़ हैं, रजौरी पुंछ के लोगों के भी इश्यूज़ हैं, कठुआ सांबा के लोगों के भी इश्यूज़ हैं, डोडा के लोगों के भी इश्यूज़ हैं, हर डिस्ट्रिक्ट के हर सेक्टर के इश्यूज़ जो हैं, इश
लेकिन ज़्यादातर हम हम सवाल जब पूछते हैं तो भाजपा यही कहती है या अन्य राजनीतिक दलों, कांग्रेस हो, ये कश्मीर की पार्टी है। बुखारी साहब के साथ ऐसा जोड़ा जाता है कि ये कश्मीर के लोगों के सुनते हैं, ये जम्मू के नहीं सुनते हैं। हाल ही में कुछ ऐसे नेता जो आपकी पार्टी भी छोड़कर गए, उन्होंने कहा कि ये महाराजा हरि सिंह जी का सम्मान नहीं करते, जम्मू के डोगरों की नहीं सुनते, तो ये कुछ लगता है खटास रहेगी।
देखिए, हमारा जहाँ तक तल्लुक है, हम तो महाराजा के हमेशा ही ऑनर में बात करते हैं। हम तो कहते हैं कि महाराजा ने स्टेट सब्जेक्ट राइट्स दिए थे जम्मू कश्मीर के लोगों को उन्नीस सौ सत्ताईस में, और महाराजा के ज़माने में ये एक रियासत थी, फ्राम लखनपुर टू गिलगित तक की एक सबसे बड़ी, जो अभी आपने डॉक्टर करण सिंह जी का इंटरव्यू भी सुना होगा, तो एक सारी रियासत जो है ये एक बहुत बड़ी, ब्रिटिश इंडिया में सबसे बड़ी रियासत जम्मू कश्मीर थी।
जी।
बट आज इसके अलग से लद्दाख अलग हो गया, एक अस्सी हज़ार स्क्वायर किलोमीटर एरिया हमारा पाकिस्तान के कब्ज़ा में चला गया, कुछ हमारा चाइना के कब्ज़ा में इलाका चला गया, तो कुल मिला के अब बहुत छोटी सी स्टेट ये रह गई है और ये स्टेट एक यूनिट है। मैं नहीं कहता हूँ कि आज हमारा प्रेसिडेंट कश्मीर से है तो ये कश्मीर की पार्टी होगी, कल हमारा प्रेसिडेंट जम्मू से हो तो ये जम्मू की पार्टी होगी, कहीं ना कहीं का एक ही प्रेसिडेंट तो पार्टी का एक ही होगा। हमने हमेशा जब भी बात की, हमने कलेक्टिवली जम्मू कश्मीर की बात की, हमने हर जम्मू के रीजन्स और सब रीजन्स की बात की, जम्मू कश्मीर के सब रीजन्स और रीजन्स की बात की, और हमारा एक अप्रोच यही है कि हम रियासत के तमाम रीजन्स की बात करें। और देखिए, जो भी सरकार बनेगी, सरकार जम्मू कश्मीर के लिए बनेगी, सरकार कश्मीर के लिए नहीं बनेगी या ना जम्मू के लिए बनेगी। जो भी सरकार बनेगी वो जम्मू कश्मीर के लिए बनेगी, और जम्मू कश्मीर के लिए सरकार बनेगी तो उसमें मसाइल जो हैं वो जम्मू के भी वैसे हैं और कश्मीर के भी वैसे हैं।
और भाजपा को कैसे टक्कर देंगे? वो तो पूर्णतः विश्वास के साथ पचास प्लस आंकड़े की बात कर रहे हैं।
देखिए, जहाँ तक भाजपा का ताल्लुक है, भाजपा का कोई मुझे नहीं लगता कि कोई आधार इतना ज़्यादा है। वो इन डिफेक्टो गवर्नमेंट कर रहे हैं पिछले पाँच साल से, तो पहले वो 2014 से still they are in power. उनको अपने रिपोर्ट कार्ड के साथ लेके जाना है अवाम के बीच में।
वो तो 370 की बात लेकर जा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि 370 हटने के बाद जो फ़ायदे होंगे वो जनता के दरवाजे तक पहुंचाएँगे।
देखिए, 370 के हटने के बाद कितना ला, ये तो एक बहुत बड़ा डिबेटेबल इशू है कि 370 हटने के बाद जम्मू कश्मीर के लोगों को कितना एक लाभ
हम्म। लेकिन वो कहते हैं कि मैनिफेस्टो में सबसे ऊपर यही होगा हमारे।
होता रहे, लेकिन उसका लोग फिर वो अध्ययन करेंगे ना, उसका एक एनालिसिस करेंगे लोग के इसके जाने से फ़ायदे कितने हुए और नुकसान कितने हुए।
लास्ट जो सरकार थी वो पीडीपी और भाजपा की थी, 25 एमएलए भाजपा के थे और पीडीपी ने कहीं ना कहीं बहुमत का आंकड़ा छुआ था और हावी भी हुई थी, तब जाकर नॉर्थ पोल साउथ पोल जो थे एक साथ आए थे। लेकिन लोग ये भी सोच सकते हैं कि पीडीपी में जो नेता रहे वो अपनी पार्टी में भी रहे तो क्या अलग रहा? सोच तो वही है, तो विचारधारा वही है, तो चुनाव में कैसे बदलेंगे, कैसे जम्मू कश्मीर का भविष्य बदलेंगे ये नेता?
देखिए, हम उस वक्त भी बहुत अच्छे से काम कर रहे थे और गवर्नमेंट चल रही थी, बट अनफॉर्चुनेटली भाजपा को वो रास नहीं आई और वो सरकार गिर गई। अदरवाइज़ उस वक्त भी बहुत हिस्टोरिकल काम हुए हैं हमारे भाजपा और हमारी सरकार के बीच में, चाहे वो जम्मू में एम्स हो, आईआईएम हो, आईआईटी हो, और कॉलेजेस का खोलना हो, स्कूल्स की अपग्रेडेशन करने का हो, सड़कों की मैकडमाइजेशन का हो, राशन का सिस्टम को स्ट्रीमलाइन करना हो, कश्मीर में एम्स खोलने की बात हो, मतलब हमारे दौर में एक वो एक बेस्ट डेवलपमेंटल एरा था।
लेकिन भाजपा कहती है कि पीडीपी काम नहीं करने दे रही थी, वो कमांड में थे तो हम उस तरह का काम नहीं कर पाए। आप उस सरकार में एक मंत्री के तौर पर भी थे, विभाग भी थे आपके पास, क्या सच में पीडीपी काम नहीं करने दे रही थी?
मुझे नहीं लगता कि वो ये बात कह के अपने साथ अपनी नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। उनको ये नहीं कहना चाहिए क्योंकि उस दौर में वो भी मंत्री थे। सरकार में जब भी निर्णय होते हैं that is a collective decision.
हम्म, तो कश्मीर के नेताओं को डोगरों की याद आ रही है, ये भी भाजपा कह रही है कि अब वोटों की रणनीति है तो वोटों के लिहाज से अब जम्मू की याद आ रही है।
देखिए, हम तो कश्मीर के लीडर नहीं हैं, हम जम्मू कश्मीर के बात करते हैं और हम ना डोगरों की बात करते हैं ना कश्मीरियों की बात करते हैं, हम जम्मू कश्मीर के लोगों की बात करते हैं और will continue to talk for the people of Jammu and Kashmir.
Zulfikar साहब, ये जो पार्टी बी का टैग लग गया है और ये ज़्यादातर कांग्रेस मैं कहूँ या पैंथर्स पार्टी कहूँ, ये ज़्यादातर ये पार्ट बी का जो टैग आपको लगा रहे हैं और सी का टैग जो है वो गुलाम नबी आज़ाद साहब की पार्टी को लगा रहे हैं, तो इस टैग को इलेक्शन में कैसे हटाएंगे?
मुझे नहीं लगता है कि ये अल्टीमेटली ये चलने वाली बातें हैं। यहाँ जब भी कोई नई पार्टी बनती है तो पुरानी पार्टियों को तकलीफ़ होती है, वो ये चीज़ें कहते रहते हैं।
It is immaterial people never take
लेकिन कारण ये भी हो सकता है ना कि धारा 370 की समाप्ति वहाँ पर जहाँ महबूबा मुफ्ती नज़रबंद थी, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला नज़रबंद थे, उमर अब्दुल्ला नज़रबंद थे, वहाँ अल्ताफ़ बुखारी के साथ जुल्फ़िकार अली साहब आते हैं और एक नए राजनीतिक दल का निर्माण करते हैं। तो सवाल तो वहाँ से भी उठते हैं कि जहाँ तमाम नेता बंद थे तो वहाँ पर आपका उदय हो गया है सियासत का।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, उदय की बात नहीं है। उस वक्त एक जो एटमॉस्फेयर था यहाँ पे, एटमॉस्फेयर ऐसा था कि लोग घबराए हुए थे, लोग परेशान थे, एक परेशानी का आलम था और उस वक्त हमने ये एक निर्णय लिया। हम भी बंद थे, हम निकले जब यहाँ से, हमें दो महीने, चार महीने, छः महीने के बाद जब जब किसको छोड़ा गया, हमने कहा कि लोगों में एक चिंता है, कोई प्रेस बात नहीं कर रही, कोई सोशल मीडिया पे बात नहीं कर रहा, कोई एक्टिविस्ट बात नहीं कर रहा, लोगों को एक डर है और हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बात करें। और हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बात की, हमने एक फ्रंट बनाया। जब 8 मार्च 2020 को हमने अपनी पार्टी फॉर्म की तो हम प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के पास गए। हमने उनको कहा कि जम्मू कश्मीर के लोगों की ये अप्रीहेंशंस हैं, उन्होंने हमें आश्वासन दिया कि इस किस्म की कोई बात नहीं, ना यहाँ डेमोग्राफी चेंज होगा, ना यहाँ के लोगों के लैंड राइट लिए जाएंगे। और हमने काम शुरू किया। अल्टीमेटली किसी ना किसी को तो फोर फ्रंट पे आना था।
लेकिन सवाल ये भी उठता है कि विपक्ष इस लगातार ये बुखारी साहब से कहता है कि हमें तो टाइम नहीं देते अमित शाह जी, इनको कैसे दे देते, ये नज़दीकियाँ क्या कहती है, वो कहते हैं ये रिश्ता क्या कहलाता है।
ये रेलिवेंट क्वेश्चन मुझे लगता है कि आप बुखारी साहब से ही पूछिए कि उनको टाइम मिलता है और उनको नहीं मिलता है।
लेकिन आप भी काफ़ी देर तक अगर मैं कहूँ वो नज़दीकियों के साथ भी रहे हैं, विचारधारा आपकी भी वही है जो बुखारी साहब की है।
नहीं देखिए, हम तो एक जम्मू कश्मीर के लोगों की बात करते हैं, हम तो आ, हमने हर इशू पे उठाया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के सामने इशू उठाए।
हम्म, क्योंकि हमने डोमिसाइल के मसले में भी देखा है।
Ultimately they are the prime minister and they are the home minister of this country, we have to go to them only. और हमने किसके पास जाना है बात करने के लिए? We can not go to the Pakistan और चाइना और समबडी एल्स कि जहां उनको जाके हम पड़ोसियों से कुछ मांग के लाना है।
hmm. हाँ।
जम्मू कश्मीर को जो लेना है वो तो within the framework of the Indian constitution लेना है। और वो जो भी आज अगर भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट दिल्ली में है तो हमने उन्हीं से बात करनी है। कल अगर कांग्रेस की होगी, कम्युनिस्ट पार्टी की होगी, किसी की सरकार भी वहाँ होगी, जिसकी सरकार होगी हमने उसके पास जाना है।
Apni Party के लिए ये भी कहा जाता है कि मतभेद बहुत करते हैं बाहरी और शहरी के लिए। हाल ही में बुखारी साहब ने कहा था कि अगर कोई बाहर से आए तो हम बसने नहीं देंगे। क्या सच में मतलब स्थानीय जम्मू कश्मीर के नागरिक और यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, दिल्ली के नागरिक में आप भेद करते हैं, अंतर करते हैं कि ये अलग है, भारतीय नहीं है?
नहीं देखिए, हर स्टेट अपने आइडेंटिटी, अपने कल्चर की प्रोटेक्शन चाहती है। डोगरा भी अपनी आइडेंटिटी और कल्चर की प्रोटेक्शन चाहता है, कश्मीरी भी अपने कल्चर की प्रोटेक्शन चाहता है, हिमाचली भी चाहता है, नागालैंड वाला भी चाहता है, नॉर्थ ईस्ट की स्टेट्स भी चाहती हैं।
हम्म।
हर स्टेट चाहती है। कौन सी स्टेट है, कौन अपने कल्चर को प्रोटेक्ट नहीं करना चाहते? आप कहने का लहजा कुछ भी हो, कहने का लहजा कुछ भी हो, लेकिन
गुस्सा बहुत था उस समय।
मतलब जो है वो यही है कि हमारे कल्चर को इंटरफेयर ना किया जाए, हमारी आइडेंटिटी को डाइल्यूट ना किया जाए।
प्रॉपर्टी टैक्स पर बुखारी साहब सवाल उठाते तो एलजी साहब जवाब देते हैं कि जो सक्षम लोग हैं, जो कैपेबल लोग हैं, वो आईफोन इस्तेमाल कर सकते हैं, डाटा इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन पैसे नहीं दे सकते हैं। अब कल ही उन्होंने कहा है कि 40 परसेंट जो आबादी है जम्मू कश्मीर की, उनको नहीं देना होगा टैक्स। तो क्या लगता है इस बार बोझ पड़ेगा लोगों पे? आर्थिक मंदी के तो वैसे ही शिकार हैं।
नेचुरली इस वक्त देखिए, ये टैक्स जो है ये एक सिविक टैक्स है और सिविक जो लोग म्यूनसिपल एरियाज़ में रहते हैं उनको इसका वो फैसिलिटीज़ अवेल करते हैं और उसके लिए टैक्स जो है वो हर सारी कंट्री में दिया जाता है, यहाँ पे नहीं था। लेकिन हमारा कहना यह है कि ये निर्णय जो है ये चुनी हुई सरकारों पे छोड़ना चाहिए, वो लोगों को इन्वॉल्व करें। जो लोग आज सरकार के अधिकारीगण जो हैं वो कन्वे कर रहे हैं इसको लोगों को कि प्रॉपर्टी टैक्स के ये लाभ हो सकते हैं, ये हो सकता है, ये नुकसान है, कोई नुकसान नहीं है, ये यही बात अगर लोगों का चुना हुआ एमएलए लोगों के बीच में लेके जाएगा तो लोगों में उसकी एक्सेप्टेबिलिटी ज़्यादा आएगी, लोग उसको ज़्यादा अच्छे से समझेंगे और सम, लोगों को लगेगा कि नहीं ये हमारे बेटरमेंट के लिए है।
एलजी एडमिनिस्ट्रेशन हम्म। गृह मंत्री के
तो जो लोगों को लोगों में और सरकार के बीच में गैप है, हम यही कहते हैं कि चुनाव हो जाए और चुनाव होने के बाद ही हम इन सारे जो निर्णय हैं उन पे बात की जा सकती है।
लेकिन यहाँ पर सवाल ये उठता है कि पहले आप 370 की चर्चा करते थे, लेकिन जब से सुप्रीम कोर्ट में मामला पहुँचा है तो बुखारी साहब कहते हैं कि लंबित है, इस पे बात नहीं करेंगे। अब स्टेटहुड की बात करते हैं, वो तो आपका एक और इशू रहा है, तो वो कह रहे हैं कि इलेक्शन के बाद आएगा, तो क्या लगता है बिफोर इलेक्शन आना चाहिए या बाद में आना चाहिए इलेक्शन के?
स्टेटहुड देखिए, हम तो कहते हैं कि एक कमिटमेंट है on the floor of the parliament, commitment है कि हम इसको जो है स्टेटहुड को रिस्टोर करेंगे।
बिल्कुल।
तो अब इतना लंबा अरसा हो गया।
और जो नेता आप ही के कश्मीर के नेता जो पूर्व में जिस सरकार में आप भी रहे, महबूबा मुफ्ती आज भी लड़ रही हैं गुपकार डिक्लेरेशन बनाकर 370 के लिए। डीडीसी में भी हमने देखा कि उनका कोर इशू यही था कि 370 वापस लाएँगे। उन नेताओं को कुछ कहेंगे या उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोगों को कुछ कहेंगे, क्या 370 असल में वापस आ सकता है?
देखिए, कुछ रियलिटीज़ हैं और उन रियलिटीज़ को एक्सेप्ट करना होगा और 370 जो है वो लोगों के इमोशंस के साथ जुड़ा हुआ इशू है और वो सुप्रीम कोर्ट के बीच में विचाराधीन है। जब तक वो सब जुडिस है तब तक तो टिप्पणी करना मुनासिब नहीं है।
आखिरी सवाल है, अल्ताफ़ बुखारी साहब सीएम कैंडिडेट होंगे आपकी तरफ से, लेकिन सीटें कितनी होंगी?
देखिए, अभी कुछ नहीं कहा जा सकता कि किसकी सीटें कितनी होंगी। हम एज हाइपोथेटिकल जवाब नहीं दे सकते कि किसकी सीटें कितनी होंगी। अनफॉर्चुनेटली अभी तो इलेक्शन कहीं नियर फ्यूचर में दिखाई नहीं दे रहे।
तैयारियाँ कर रहे हैं क्योंकि भाजपा तो बैठकें कर रही है।
हम तो देखिए, हमारा तो टारगेट लक्ष्य होगा हम नाइन्टी सीट्स पे कंटेस्ट करेंगे, लेकिन कितनी जीत के आते हैं अभी तो लोगों में एक बहुत सारा रोष है, जो पाँच साल सरकार नहीं है, एक बहुत लोगों में और पॉलिटिकल सिस्टम में बहुत बड़ा गैप पड़ गया है। तो ये इसका आकलन करना, हाइपोथेटिकल जवाब देना मुनासिब नहीं है, लेकिन definitely will also reach out to the people.
Definitely Bukhari साहब यहाँ पर मंत्रिमंडल के दावेदारी करेंगे, आप मंत्री होंगे और वो सीएम होंगे, ऐसा माने?
देखिए, इसमें जमहूरियत में जो ताकत का सरचश्मा है वो लोग होते हैं। Will go with our agenda, will go with our manifesto to the people. If the people gives us the chance, definitely will. हम भी इलेक्शन में तो हुकूमत बनाने के लिए जाएंगे और अगर लोगों ने आशीर्वाद दिए तो डेफिनेटली बनेंगे।
बिल्कुल। देखिए, साफ तौर पर भाजपा पचास प्लस आंकड़े की बात करिए काफ़ी विश्वास के साथ, लेकिन अगर लोगों ने मैंडेट दिया, लोगों ने विश्वास दिखाया और जनता के दरवाजे तक ये तमाम नेता पहुंचते हैं, तो अल्ताफ़ बुखारी जो है वो मुख्यमंत्री भी हो सकते हैं और ये जो चेहरा मेरे साथ बैठा है ये एक बार फिर से मंत्री पद की शपथ लेता हुआ भी आपको नज़र आ सकता है। आप भी हमारे साथ बने रहिए, देखते हुए जम्मू सुहान की रिपोर्ट।